हेलो अव्रिवान, वेलकम टो माई चैनल एम एजुकेशन बच्चो आज जो हमारा टेंस चलेगा वो है पास्ट कंटिनियूस टेंस अफर्मेटिव सेंटेंसेज आज हम करेंगे सबसे पहले इसके रूल को देखते हैं इसका रूल है सबसे पहले सबचेक्ट लिखेंगे उसके बाद वाज या फिर वर्मे से किसी एक को हम लिखेंगे वर्म की फर्स्ट फॉर्म हम लिखेंगे वर्म की फर्स्ट फॉर्म में आई एंजी हम लिखेंगे क्योंके हमारा टेंस कंटिनियूस है उसके बाद हम object लिखेंगे उसके बाद हम other बचा कुछा जो भी sentence का जो part होता है वो हम लिखेंगे अब देखना यह है कि हमारा जो वाज है वो किसके साथ आता है और जो वर है वो किसके साथ आता है I और singular I और singular के साथ वाज आएगा और plural के साथ हमारा वर आएगा तो चलिए शुरू करते हैं मैंने बहुत ही चोटे-चोटे sentences देए हैं जिससे हम बनाना सीख लें तो चलो शुरू करते हैं पहला जो tense है वो है वे पुस्तकाले में पढ़ रहे थे वे, it means बहुत सारे थे वो तो वे, they बहुत सारे हैं तो हमें plural के साथ क्या लगाना है वर, they were पढ़ रहे थे, they were read प्लस हमें ing लगाना है reading in library fully stop next हमारा जो sentence है वो है next हमारा जो tense है वो है पेडो पर पक्षी चहे चहा रहे थे हमारा subject इसमें क्या है पक्षी, कोन चहे चहा रहे थे पक्षी, it means बहुत सारे थे the birds दा हम नहीं भी लगा सकते हैं क्योंके हमें नहीं पता है कि कौन से हमारे बर्ड है birds वर चहे चहाना बोलते हैं creeping या chirping भी हम बोल सकते हैं c h i r p i n g chirping पेडो पर in the tree in the trees next हमारा जो टैंस है वो है पक्षी आकास में उड रहे थे बहुत सारे पक्षी थे birds बहुत सारे थे वर उड़ना फ्लाइंग f l y i n g flying in the sky full stop next जो हमारा टैंस है वो है किसान खेतों को जोत रहा था it means कोई एक किसान farmer वाज क्योंके farmer एक है तो हम वाज लिखे ने farmer क्या कर रहा था जोत रहा था plowing लड़के मैदान में खेल रहे थे हमारा जो नेक्स्ट टैंस है वो है लड़के मैदान में खेल रहे थे लड़के बहुत सारे थे boys were boys were boys were playing boys were playing in the field f i e l d field हमारा टैंस कम्प्लीट हुआ लड़के मैदान में खेल रहे थे boys were playing in the field नेक्स्ट हमारा जो टैंस है वो है राधा दो आम तोड रही थी काम कोन कर रहा है राधा सबसे पहले हम राधा को लिखेंगे राधा राधा एक है तो वाज तोड़ना प्लक प्लकिंग टू मैंगोज हमारे सेंटेंस कंप्लीट हुआ नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है वो है वह इस कंपनी में काम कर रहा था कोई बोई है तो ही का हम यूज करेंगे ही वाज काम कर रहा था वर्किंग ही वाज वर्किंग इन देस कंपनी हमारा टैंस कंप्लीट वह इस कंपनी में काम कर रहा था ही वाज वर्किंग इन दिस कंपनी नेक्स्ट जो हमारा टैंस है वो है रोहन अपने रोहन अपने घर जा रहा था रोहन वाज गोईंग टू क्योंके यहाँ पर लड़का है तो इसलिए हीज हीज होम फुल स्टॉप नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है वो है चप्रासी घंटी बजा रहा था दापियन पियन एक है तो वाज क्या कर रहा था वो बजा रहा था वाज रिंगिंग रिंगिंग दः बैल फुल स्टॉप नेक्स्ट हमारा जो टैंस है वो है राज कहानी सुना रहा था राज राज एक है इसलिए हमें फिर वाज लगाना पड़ेगा राज वाज सुनाना इट मिन्स कहना राज वाज टैलिंग आ स्टोरी फुल स्टॉप नेक्स्ट जो हमारा टैंस है वो है बच्चे पार्क में खेल रहे थे चिल्रन चिल्रन बहुत सारे थे तो वर प्लेंग इन दव पार्क फुल स्टॉप नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा टैंस है वह एक पत्र लिख रही थी इट मिस शी शी वाज राइटिंग आ लेटर फुल स्टॉप बच्चो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजेगा थेंक यू फू वाचिंग